नमस्ते दोस्तों मेरे सुनो गवर्नमेंट्स चैनल में आपका स्वागत है मैं हूँ अनीता चोहान पत्नी श्री प्रेंपाल सिंग चोहान डिप्टी मेनेजर नैशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड नंगल आज के विडियो में एमप्लाइज पेंशन स्कीम से संबंधित ए के लिए मैं आप सबको मेरे हस्बेंड श्री प्रेंपाल सिंग चोहान से मिलवाती हूँ जो इस विशे के जानकार है तो चलते हैं दोस्तों नमस्कार उमीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे से होंगे दोस्तों ये मेरा मुबाइल नमबर दिया हुआ है और आप इस चैनल को जरूर सबस्क्राइब कर लें और आप किसे भी प्रकार का मैसेज करके कोई सला लेना चाहते हैं ले सकते हैं दोस्तों ये दाट से कितना पै्सा जमान करना पड़ेगा कि इस तो पहले देडा देख लेते हैं यह पहला वाला जो पार्ट है ये इनका टोटल वेज है 4,52,860 रुपे इनको 8.33% टोटल बनता है जिसमें से 22,132 रुपे इनका 1.16% बनता है टोटल केल्कुलेशन के बाद में and 198,045 ये आप पहले ही जमा कर चुके हैं यानि जो 541 और 1250 बगेरा आपने जमा किया है वो इसकी वैल्यू है और 2,4947 रुपीज ये आपको difference amount अभी जमा करना है लेकिन ये principal amount है इस पे जो भी EPFO को interest है उसके साथ जब जमा करेंगे तो ये जून 2014 तक 6,08619 रुपे आपको जमा करना है इनकी जो last month की salary है वो 50,570 है और ये हमको table 2 में हमने इसको इसी सारे data को summarize कर दिया है कि इनको के ताकि इनको समझने में और आसानी रहे table 3 में table 3 में हमने इनके पैसे की value calculate की है तो कि देखे ये उस वेक्ति के लिए जिस वेक्ति का ये data है उसके लिए बहुत important है जो normal लोग इस channel को देखेंगे उससे अंदाजा लगेगा लेकिन उस वेक्ति के लिए बहुत important है कि उसके पैसे की value क्या है तो table 3 में हमने table 3 में उसी प्रकार से जिस प्रकार से हमने ऊपर calculation की है उसी प्रकार से आपके पैसे की value क्या है ये PFO के अंदर वो हमने निकाली है और table 4 में हमने average निकाले हैं जो आपके 60 महने का average होता है बारे महने का average होता है और 60 महने का average और present pension के लिए होता है present pension money जो ceiling pension जिसको बोलते है यारी जो आज pension हमें मिल रही है तो इनका जो 60 महने का एवरेज आता है वो 44,172 रुपे आता है और जो 12 महने का एवरेज आ रहा है वो 39,836 रुपे आता है और 15,000 इनका एवरेज आता है परजेंट पेंशन में जो इनका लिया गया है इनके जो पैसे की value है वो देखे टेबल 5 में हमने recover करके दिखाई है कि 7,42,159 रूपींस ये इनके पैसे की value है और इनको pension कितनी मिल रही है pension आज की date में pension मिल रही है 3698 यदि हम इस पर 7% return की बात करें जैसा EPF हो खुद करता है कि वो retired लोगों के लिए 7% return देता है और जो normal है उन्हें 8% card discount rate लगाता है अपनी calculations में तो इसलिए हमने 7% ही लिया है तो 7% interest से इसकी पैसे की value कभी भी recover नहीं होती क्योंकि 7,42,000 जो आपके पैसे की value है उसमें 3698 रूपे आपकी pension है लेकिन इससे ज़्यादा 43,000 रूपे तो आपका परबंथ interest ही बन रहा है तो इसलिए इस पैसे की value कभी भी recover नहीं होगी देखें जैसा मैंने उपर बताया इनके पैसे की value है 7,42,159 रूपीस और इसको हमने 23 साल तक भी monthly calculate करके देखा है यानि value आपकी बढ़ती ही चली जाती है ये कभी भी recover नहीं होगी अब हम चलते हैं इनकी pension की और हो इनकी pension calculate करते हैं इनकी pension calculate करने के लिए देखें 20 माई 1962 इनकी date of birth है 28 April 89 को इन्होंने जोइन किया है तो इस तरह 6.55 years इन्होंने FPS के अंदर जोइन किया है service दी है तो उसका 85 rupees compensation होता है और इनके NCP days 2014 से पहले 5 दिन और 2014 के बाद एक दिन इनका NCP days भी है जिसको हमें calculation में लेना होगा और 19 माई 2020 को ये retire हुए है तो 19 माई 2020 से ही इनकी calculation होगी तो इनका जो FPS का part बनता है FPS इनकी इन्होंने लगबग 24 साल EPS में service की है तो इनका जो 25 साल से नीचे के लिए कम less than 25 साल के लिए table B के अनुसार जो compensation बनता है वो बनता है 6.589 और यदि हम इसको compensation को इस factor से multiply करने है मतलब factor बनता है ये table के अनुसार और factor को 85 से जब हम multiply करेंगे तो 560 रुपए इनकी pension बनती है family pension scheme की अब हम इनकी पहले present pension देखेंगे देखें मैं कई बार कहता हूँ कि average निकालना बहुत जरूरी है average से ही pension सही calculate होती है देखें हमारा average आ रहा है 15,000 लेकिन इनोंने जो average लिया इनके PPO के अनुसार में 14,803 इनोंने लिया है जबकि इनोंने जबकि इनके 6 NCPDs हैं तो और कोई इनका और कोई region नहीं है 6 NCPDs को गया दिगटा भी दे हैं तब भी इनका 15,000 बनना चाहिया था लेकिन इनोंने 14,803 कैसे बनाया ये मेरी समझ से परे है दिन 6,859 आते हैं पांच दिन घटाने के बाद में 2014 से पहले जबकि इनोंने 6,851 डेज लिये हैं चलो इनमें पांची दिन का अंतर होता है तो एक दो रुपे का पेंचन पर फार्क पड़ता है इससे कोई बात नहीं है 2060 दिन 2014 के बाद इनोंने सर्विस की है हमारे भी 2060 दिन आते हैं इनके भी 2060 दिन ही आते हैं इस तरह जब हम इनकी पेंचन कैल्कुलेट करते हैं पेंचन तो मेरे हिसाब से वो 3715 रुपे पेंचन बननी चाहिए लेकिन इनको मिल रही है 3798 रुपे यानि लगबख 17 रुपे कम पेंचन मिल रही है और वो 17 रुपे जो कम पेंचन मिल रही है वो इसी करण्ट से है कि इनोंने एवरेज 14,803 रुपे लिया हुआ है तो मेरी मिस्टर यू एल डी ये यदि आप देख रहा हैं तो आपको सला रहेगी कि आप एक बार ये जरूर चेक करा लें कि आपका एवरेज जिन्होंने कम क्यों लिया है अभी ना कराएं जब आपका ये यदि नए पेंशन लगू होगी तो उसमें ह एज पर सुप्रीम कोट ओडर हमें 60 महीने का एवरेज लेना है मैंने यहां इस पर लिंक भी दिया है आज से पहले ये नहीं लिखा था कि एज पर सुप्रीम कोट ओडर हमें 60 महीने का एवरेज लेना है और सीधी पेंशन केलकूलेट करना है इसके अलावा सुप्रीम कोट order में कोई भी event बट नहीं है तो यदि हम ऐसा करते हैं तो इनकी pension calculate होती है 60 मेने के average के हिसाब से 17,287 रुपे और क्योंकि ये हमने देखिए उपर average calculate किया था 46,172 रुपे इनका average आता है अब ये pro-rata pension हमने calculate की है pro-rata क्योंकि है क्योंकि ये EPFO के circulation में है जिसमें पहले इन्होंने EPFO का ही regional offices ने इसको निकाल ला है कि बारे महिने का average इनका ये बारे महिने का average आता है जैसे हमने उपर देखा 29,836 रुपे और ये 60 महिने का average 44,172 रुपे तो इस तरह यदि हम pension calculate करते है pro-rata basis पे तो ये pension आती है इनकी 13,028 रुपे ठीक है जी क्योंकि ये इसमें क्या था इसमें 2014 से पहले 12 महिने का average और 12 महिने के average लेने के बाद में इन्होंने calculation की थी अब EPFO को जो circular आया है EPFO को जो mail था EPFO chain नहीं का उसके अनुसार कुछ PPO जारी हुए है तो ये last में हमने उस PPO के अनुसार भी calculation की है उस email के इसाफ से भी calculation की है इसमें क्या difference किया है 2014 से पहले आपका maximum average लेना है बला maximum मंथली salary लेना है average की बजाए 12 महिने के average की बजाए तो 12 महिने यदि इनकी maximum मंथली salary आती है 31,669 जबकि इनका average है 60 महिने का जो average है वो है 44,172 रुपए तो यानि इन दोनों में से जो कम होगा वो पहले 2014 की पहले calculation के लिए 31,669 लेना है और दूसरी calculation के लिए 2014 के बाद calculation के लिए 60 महिने का average लेना है तो 44,172 रुपए यदि हम लेते हैं तो इनकी pension बनती है 13,573 रुपए यानि यहां 13,282 बनती थी प्रोरेटा में तो प्रोरेटा की पेक्षा इस circular से 545 रुपए बढ़ जाएगी pension लेकिन मैं आपको बताता चलूँ कि सुप्रिम कोट के किसी भी आदेश में किसी भी policy में पॉलिसी जो 95 में जारी हुई थी उसमें यह maximum मतली सेलने लेने का concept को नहीं है और कहीं भी नहीं है और यह challenge किया भी है लोगों ने और हम भी आगे इसे challenge करेंगे क्योंकि सुप्रिम कोट के decision के हिसाब से भी policy में ही कहीं नहीं है यह तो आप इस तरह calculate नहीं कर सकते है पर लेकिन aware होने के लिए सारी जानकारी एक साथ उपलंद कराने के लिए उन्दिश से ही यह calculation एक साथ की गई है चलिए अब हम देखते हैं इनको pension का area कितना बनेगा यह हमने इस टेबल में टेबल साथ है इसमें यह प्रोरेटा का हिसाब से और यह present pension का area इसमें हमने calculate किया है जो हम last में अभी देख है अब हम चलते हैं एक टेबल आठ की तरफ जिसमें हमने समरी क्या है कि 6,8,619 रुपए आपको EPF में जब आपका डिमांड लेटर आएगा यदि डिमांड लेटर 2014 तक आपको जमा करना है तो 6,8,619 रुपए आना चाहिए और 7,52,159 रुपीज आपकी पैसे की आले 70 रुपए आपके EPF में जमा होंगे तब तक जमा होंगे जब तक आप 24 जून तक यदि डिमांड लेटर आपको मिल जाता है और आप उसे जमा कर देते हैं तो और आपको पेंशन का एरियर 24 जून 24 तक आपको 2,14,44 रुपए एरियर मिल चकवा होगा परजेंट पेंशन का और 7,88,162 रुपए आपका यदि हायर पेंशन लागू होती है बैक डेट से एरियर चुकि आपका 20 में मई 20 में रिटार्मेंट है तो 2024 तक जून 2024 तक आपको 7,88,000 का एरियर मिल चुका होगा और यही देखें इप्रोरेटा के केस में कितना होगा प्रोरेटा के केस में 40,000 लग भग मिलेगा तो इस तरह आपकी जो टोटल पैसी की वेल्यू है उसमें से आपको 60 महिने के केस में 10,2,640 रुपए मिल जाएंगे चून 2024 तक यानि रिकवर हो जाएंगे अतना पैसा और 7,55,000 रुपए प्रोरेटा के केस में रिकवर हो जाएंगे आपका जो रिम विदाउट इंटरस्ट आपकी जो पैंशन है उससे डिवाइड कर दे तो लगबग 20 महिने में आपकी रिकवरी हो जाती है विदाउट इंटरस्ट और विद 7% इंटरस्ट ये लगबग 21 महिने में आपकी रिकवरी हो जाएगी और यदि प्रोरेटा लागू होता है तो ल परले साड़े पांस साल में आपके ये पैसे की रिकवरी हो जाएगी और उसके बाद जो आपको पेंशन मिलेगी वो पेंशन आपके लिए बॉनस होगी या आपका पैसा रिकवर होने के बाद की पेंशन होगी ये टेबिल नाइन में टेबिल दाइन में हमने 7% के साथ में ये कल्कुलेट किया है कि कितने मन्थवाइस ये इनको चेक करने के लिए Mr. ULD को चेक करने के लिए एक इजी तरीका हमने लिया है कि इस तरह आप चेक कर सकते हैं कि कितने महीने में आपकी रिकवरी होगी और इसको हमने yearly compound किया है है अपरेल में compound किया है जिस तरह एपी एफो करता है ये इरली compound तो इस तरह इनकी रिकवरी इतने मन्थ में जो मैंने उपर बताए है इसमें हो जाएगी और ये हमने इनका area calculate किया है pension का ये इस pension का area ये प्रोरे Mr. ULD आपको ये सला रहेगी कि आपको जैसे ही demand letter मिलता है आप उसे immediate जमा कर दीजिए आपका जो भी आपकी basic में बहुत जादा अंतर नहीं है इसलिए दोनों ही case यदि 60 मेने का लागू होता तो आपके लिए बले-बले है ही यदि प्रोरेटा पर लागू होता है तो आपक से easily देख सकते हैं और beneficial रहेगा आपके लिए तो आप इसे immediate जमा कर दीजिए आज के लिए इतना ही बहुत-बहुत धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में आज की यह वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद लाइक और सब्सक्राइब करें बैल आइकोन जरूर दबाएं